Hey everyone, guys we were doing the chapter data handling which is your chapter number 9 of your NCERT book. In our last lecture हमने क्या डिस्कस किया था अबाउट द Pictograph और वहाँ पे हमने क्या किया था, जो भी हमारे को डेटा दिया गया था उसको एनालाइज किया था कि इस डेटा में क्या इंफॉर्मेशन है। लाइकवाइज हमने कुछ क्वेश्चंस के आंसर दिए थे कि मोस्ट लाइक क्या है, लीस्ट लाइक क्या है, मोस्ट यूजिंग क्या है। कुछ हमने डेटा को एनालाइज किया था with the help of pictograph. वहाँ पे पिक्चर्स थी हमारे पास और उसको हमने क्या कर लिया था कि समझ लिया था कि इसके अंदर इंफॉर्मेशन क्या है। ओके, अब इस लेक्चर में हम क्या करेंगे, वही Pictograph को ड्रॉ करेंगे, यानी कि हमारे पास डेटा तो गिवन है, इंफॉर्मेशन तो हमारे पास है, बस हम उसको क्या करेंगे, पिक्चर फॉर्म में रिप्रेजेंट कर देंगे। ओके, फॉर दैट आप लोगों को क्या पता होना चाहिए कि हम क्या करते हैं कि हमारे पास कुछ बेसिक डिटेल्स होती हैं जो हमारे को राइट डाउन करनी होगी इन द Pictograph. ओके, और वो डिटेल क्या, हम क्या करेंगे कि एक टेबल फॉर्मेशन करेंगे। एक तरफ तो हमारे पास क्या हो जाएगी, जो भी हमारी चॉइस है। ओके, लाइकवाइज हमारे से डेज की बात, वीक के डेज की बात की गई है, या नंबर ऑफ पर्सन्स की, या नंबर ऑफ कलर चॉइस की, या फिर कुछ particular type of thing is that. ठीक है, हम इसके जस्ट सामने जो भी है, जैसे सपोज करो कि डेज की बात करी, यहाँ पे मंडे है, जो मंडे की इंफॉर्मेशन है वो क्या आएगी यहाँ पे हमारी क्वांटिटी। क्वांटिटी इज दैट की क्वांटिटी यहाँ पे सपोज करो कि मंडे को जो मिल्क यूजिंग पर्सन है, यानी कि जो मंडे को मिल्क ड्रिंक कर रहे हैं, ओके, तो वो हमने एक डेटा सेट किया हो, तो यहाँ पे मान लो 4 हैं, तो वो क्वांटिटी हमारी इस तरफ आएगी। ओके, और यहाँ पे हम एक जो चीज़ रिप्रेजेंट करेंगे वो हमारा स्केल होगा कि वन जो पिक्चर है वो कितनी क्वांटिटी को रिप्रेजेंट कर रही है, 1 को कर रही है, 10 को कर रही है, 100 को कर रही है, 50 को कर रही है, तो वो हम यहाँ पे रिप्रेजेंट करेंगे। ओके, मीन्स एक टेबल फॉर्मेशन हो जाएगी, यहाँ पे हमारी सारी चॉइसेस आ जाएंगी, यहाँ पे हमारी सारी क्वांटिटी आ जाएगी, सिर्फ यहाँ पे हमारा स्केल मेंशन होगा कि one picture is equal to how much number of that particular thing. Clear? Let's take an example. मैं एक एग्जांपल लेता हूँ, एग्जांपल नंबर 7 और एग्जांपल नंबर 8 जो है आपका वो ड्राइंग या Pictograph, Pictograph को ड्रॉ करना है, तो वहां पे हम क्लियर करते हैं। Okay, now look at your example number 7. The following are the details of number of students present in a class of 30 during a week. कहता है कि ये डिटेल आपको गिवन है कि एक वीक के अंदर कितने स्टूडेंट प्रेजेंट थे एक क्लास में, जिनकी स्ट्रेंथ कितनी थी, टोटल 30। ओके, अब ये कहता है कि represent it by a pictograph. इसको क्या करो, रिप्रेजेंट कर दो with the help of a pictograph. Okay, तो ये इंफॉर्मेशन है कि मंडे को 24, ट्यूसडे को ट्वेंटी सिक्स, वेडनेसडे को ट्वेंटी एट, थर्सडे को थर्टी, फ्राइडे को ट्वेंटी नाइन एंड सैटरडे को ट्वेंटी टू। ओके, अब हमने क्या करना है कि पिक्चर्स ड्रॉ करनी है। हम पर्सन के लिए जर्नली क्या करते हैं, ये पिक्चर को ड्रॉ करते हैं। ओके, अब क्या हुआ कि ये एक पिक्चर कितने स्टूडेंट को रिप्रेजेंट करेगी। अब ये तो है नहीं कि हम 24 पिक्चर्स ऐसे ऐसे ड्रॉ करेंगे फॉर द 24। ओके, 29 ड्रॉ करनी पड़ी, 30 ड्रॉ करनी पड़ी तो और भी ज़्यादा हो जाएंगे। तो हाउ वी विल मैनेज, हम कैसे मैनेज करेंगे, हम एक पिक्चर को 5 के लिए रिप्रेजेंट कर देंगे। ओके, कि भी हाँ 5 एक पिक्चर ड्रॉ करी तो वो 5 स्टूडेंट को रिप्रेजेंट कर देगी, हमारा काम इजी हो जाएगा। ओके, तो हमने यहाँ पे मेंशन किया कि 1 picture is equal to 5 student जो भी है हमारा वो हमने मेंशन किया। अब look at this one, Monday को कितनी थी हमारे पास, 24। अब देखो 24 को जो अगर आपको क्लियर करना है तो कैसे करोगे, 5 से रिप्रेजेंट कर रहे हो, कितनी पिक्चर बनानी है वो चेक कैसे करोगे, इसको 5 से डिवाइड कर दो। 5 वन ज़ा फाइव, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, फोर तो आपका क्वोशेंट आ जाएगा, 4 आपका क्या आएगा, रिमाइंडर आएगा। मीन्स 4 तो आपका क्वोशेंट आ गया, जो क्वोशेंट आएगा उतनी पिक्चर तो कंप्लीट ड्रॉ कर दो। 1 2 3 4 वो ड्रॉ कर दिए हमने। अब देखो कि जो फिफ्थ है वो भी कंप्लीट ड्रॉ करनी थी, बट हमारे पास 5 स्टूडेंट तो नहीं है, 4 है, कम है, तो हम पिक्चर को कंप्लीट ड्रॉ करने की बजाय हाफ ड्रॉ कर देंगे। मीन्स कुछ ना कुछ पार्ट कट कर देंगे। मैंने इसका लेफ्ट जो लेफ्ट पोर्शन है वो कट कर दिया। ओके, जो मैंने इसका लेफ्ट वाला हैंड था, लेफ्ट हैंड था वो कट कर दिया। अब ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, फॉर द 4 स्टूडेंट्स। ओके, तो इन दैट केस हमारे पास क्या हुआ कि 4 5 जा 20, ये तो 20 को रिप्रेजेंट करने वाले हो गए, और जो 1 था वो हमारा किसको हो जाएगा, 4 स्टूडेंट के लिए विदाउट 1 हैंड हो गया। तो कुछ ना कुछ मिसिंग करना वो आपकी आपके पास कंडीशन है कि आप कितना मिसिंग करना चाहते हैं। ट्यूसडे को आपके पास कितने थे, 26। अब 26 को भी सेम वही केस करो, 26 को 5 से डिवाइड कर दो, 5 5 जा 25, 5 is quotient, 1 is remainder, 5 is quotient, 1 is remainder. तो 5 तो कंप्लीट पिक्चर ड्रॉ कर दो, 1 2 3 4 5। जो 1 रह गया उसके लिए और पार्ट कर, कर दो, just draw like this one, ये 1 को रिप्रेजेंट करने लग गया। ओके, सेम एज वेडनेसडे को आपके पास 28 है तो 5 कंप्लीट करनी पड़ेगी, जो 3 रह जाएगा उसके लिए आप कुछ ना कुछ फिर मिसिंग कर दो, लाइकवाइज दिस वन फिट मिस कर दिए तो वो 3 को रिप्रेजेंट कर रहा है। ऐसे ही आपने फ्राइडे, ऐसे ही सैटरडे, थर्सडे सभी डेज के लिए ड्रॉ कर देना है। क्लियर? जस्ट देखो ये आपके पास चॉइस होगी मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, ये आपकी क्वांटिटी होगी, ये आपका स्केल हो गया कि एक पिक्चर आपके किसके थी, 5 के इक्वल थी। क्लियर?
Guys now look at your example number eight. कहता है कि हमारे पास जो एग्जांपल नंबर एट में क्या कहता है कि ये एक आपको इन्फॉर्मेशन दी गई है, आपको एक डेटा गिवन किया गया कि आपके, आपने एक ईयर के फर्स्ट फोर मंथ में यानी कि Jan, Feb, March and April के अंदर क्या किया कि बल्ब्स की परचेजिंग की for a particular place. Okay, तो जनवरी में कितने परचेज किए, ट्वेंटी, फेब्रवरी में ट्वेंटी सिक्स, मार्च में थर्टी एंड अप्रैल में थर्टी फोर। अब ये कहता है कि आपने क्या करना है, represent the detail by a pictograph. कहता है कि जो भी ये डिटेल गिवन है इसको एक with the help of pictograph represent कर दो। ओके, तो हमने क्या करना था, हमारा वही काम कि choice, quantity and the scale. अब स्केल डिसाइड करना है कि कितने हैं। देखो अगर हम एक बल्ब के लिए एक पिक्चर ड्रॉ करने लगे तो यहाँ पे ट्वेंटी ड्रॉ करनी पड़ेगी या ट्वेंटी सिक्स या थर्टी या थर्टी फोर। तो हम क्या करेंगे, स्केल क्या सेट कर लेते हैं कि जो हमारी एक बल्ब की पिक्चर है, I am drawing like this one, आप भी ऐसा ही ड्रॉ कर सकते हो इन योर नोटबुक। तो एक बल्ब के लिए हम क्या कर रहे हैं कि टेन बल्ब्स को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। ओके, कि विद दिस वन पिक्चर आप टेन को रिप्रेजेंट कर रहे हो। ओके, अब आपको पता कैसे चलेगा कि आपने कितनी पिक्चर ड्रॉ करनी है, तो वही हमने लास्ट एग्जांपल में क्या किया था, डिवाइड करके चेक किया था ना, तो सेम हेयर ट्वेंटी है जनवरी में, तो ट्वेंटी को आप क्या करो, स्केल से डिवाइड कर दो टेन से, तो ये आ जाएगा टू। मीन्स आपने टू पिक्चर्स ड्रॉ करनी है in the month of January. तो जनवरी के अंदर आपने टू पिक्चर्स को ड्रॉ कर दिया, one two. In the case of February आपके पास कितने हैं, ट्वेंटी सिक्स। इसको भी टेन से डिवाइड करो, टेन वन ज़ा टेन, टेन टू ज़ा ट्वेंटी। टू तो आपका क्या आ गया, क्वोशेंट, सिक्स आपका क्या आया, रिमाइंडर। अब वही काम आप क्या करोगे, देखो ये लेस देन टेन हो गया ना, तो इसमें कुछ ना कुछ मिसिंग कर दोगे बल्ब का। तो टू तो कंप्लीट कर दिए क्वोशेंट वाले, जो ये वाला बल्ब था यहाँ से ये पोर्शन जो है इसका मिस कर दिया। In the month of March thirty है, आप क्या करो कि थर्टी को टेन से डिवाइड करो तो आपका कंप्लीट थ्री आ जाएगा। मींस कंप्लीट आप क्या करोगे, थ्री बल्ब्स को रिप्रेजेंट करोगे। मींस जिस केस में आपका रिमाइंडर बच जाता है, रिमाइंडर आपका आता है, तो उस केस में आपने कुछ ना कुछ पोर्शन को कम ज्यादा करना पड़ेगा। Okay, in the case of April, April में क्या था थर्टी फोर, तो आप थर्टी फोर को करोगे तो, तो थ्री आपका क्वोशेंट आएगा, फोर आपका क्या आएगा, रिमाइंडर। तो इन दैट केस आप क्या करोगे, बल्ब का कुछ पोर्शन को कट कर दोगे, तो सेम हेयर यहाँ पे आपका राइट पोर्शन कुछ एक कट है। क्लियर गाइस, एक चीज ध्यान रखना कि जो ये स्केल है आपको गिवन होगा क्वेश्चन के अंदर, अगर गिवन नहीं है तो आप क्या करोगे, खुद की चॉइस से इसको सेटल्ड करोगे। Clear guys, from this video you can cover your exercise nine point two complete.